आखिरी बात, देश में संविधान के मुताबिक बृजभूषण को सजा हो सकती है, न गुरुद्वारे में सजा मिलेगी और ना आपको बता हनुमान मंदिर में गुड़।
नमस्कार, मैं rahulnagpal और आप देखना शुरू कर चुके हैं हमारा यूट्यूब चैनल बोल पिचासी। जंतर मंतर पर हैं और जंतर मंतर पर जैसा आपको मालूम है कि गोल्ड मेडलिस्ट देश की बेटियाँ जो है वो धरना दे रही हैं और धरना क्यों दे रही हैं वो तमाम लोगों को मालूम है। आ, हमारे साथ भूपेंद्र सिंह रावत हैं जो सोशल एक्टिविस्ट हैं। तमाम देश की आ, कहीं पर कोई भी खबर होती है तो उस पर नज़र बनाए रखते हैं। आज हमें जंतर मंतर पर दिखे। आ, रावत जी, क्या लग रहा है, लगभग एक महीना होने को जा रहा है, सरकार के कान पर जू नहीं रेंग रही है?
देखिए, मुझे लगता है कि आपके दर्शकों को मैं कहना चाहता हूँ, राहुल, लड़कियों ने जो शिकायत करनी थी वो लिखित शिकायत है। लड़कियों ने ये भी दावा कर दिया कि हम दावे के साथ में कह रहे हैं जो हमने शिकायत कर रखी है हम इसके लिए अपना नारकोटिक्स कराने के तैयार हैं। लेकिन उसके बाद आपको एक बड़ी बात सुननी चाहिए, जिस अंदाज में, जिस ताकत से आरोपी बृजभूषण शरण सिंह ने कहा इनके पास न वीडियो है, न ऑडियो है, न इनके पास कोई फोटोग्राफ है। मुझे नहीं पता, लेकिन जिस ताकत और जिस अंदाज से कहा है, मैंने बार-बार कहा, मैं ये मानता हूँ क्योंकि अगर सरकार, देखिए आपको समझना चाहिए इसको, अगर हम वा-, वापस जाएं, जो सरकार अब कह रही है कि हम हरकत कर रहे हैं, अगर सरकार हरकत करती, हरकत करती तो 18 जनवरी को ये बेटियाँ धरना देने यहाँ बैठी थी। सरकार ने बड़ी हरकत ये की कि इनके दो फाड़ किए। दो फाड़ करने के कई तरीके हो सकते हैं, हो सकता है पद का लालच हो, संसाधनों का लालच हो, या फिर इनके पास एक और ताकत है पेगासस जासूसी सॉफ्टवेयर, वो भी एक ताकत का हिस्सा हो सकता है। लेकिन तब मैं सिलसिलेवार कहूँगा, इनके साथ अन्याय सरकार ने भी किया, इनकी सुन-, अनसुनी की। फिर एक कमेटी बनाई, कमेटी ने भी इनकी अनसुनी की। कमेटी में बहुत बड़ा आरोप है कि जब यौन शोषण की शिकायत हो तो वहाँ पुरुषों को बिठाकर इनसे सवाल जवाब किए जाते थे। और फिर उस कमेटी के बाद में फिर ये लड़कियाँ दोबारा बैठी, इन्होंने 21 तारीख को एफ आई आर के लिए शिकायत दर्ज कराई थी कनॉट प्लेस थाने, उसने भी न्याय नहीं किया। सुप्रीम कोर्ट में मामला गया, सुप्रीम कोर्ट में मामला गया था पाँच सात बेटियों का, और सात में से दो की एफ आई आर दर्ज हुई, पाँच एफ आई आर गोल कर दी गई। तो सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के अध्यक्षता वाली बेंच ने भी न्याय इनके साथ नहीं किया है। और फिर क्या किया, 28 तारीख की तारीख दी गई और 7 दिन बाद का समय दिया गया। एफ आई आर तो आजकल तो आजकल आप आ, इलेक्ट्रॉनिक जमाना है भाई, आप किसी भी माध्यम से भेज सकते थे। और फिर स-, 7 दिन बाद जज साहब कहते हैं कि हमारे यहाँ कोई सुनवाई नहीं होगी, आप छोटा मामला नीचे चले जाइए। तो आपको ये समझना चाहिए इनके साथ एक एक कदम पर अन्याय हो रहा है। अब मैं कैसे कहूँ कि मैं जिस तरीके से, जिस ताकत, जिस अंदाज से बृजभूषण शरण सिंह कह रहा है कि इनके पास ना कोई वीडियो है, ना इनके पास कोई ऑडियो है, ना इनके कोई फोटोग्राफ है। अब जरा मैं जानना चाहता हूँ, मैं ये, क्योंकि ये बेटियाँ खिलाड़ी हैं, खेल खेलने वाली बेटियाँ हैं, ये अपने साथ सबूत लेके जाएं कि अब हमारा यौन शोषण करेगा, ऐसा तो संभव नहीं है। तो इसलिए क्योंकि उसने जिस अंदाज में कहा है, मुझे यह लगता है कि जितनी शिकायतें यहाँ से यौन शोषण की बेटियों ने दर्ज कराई है, उन सब की एक एक शिकायत की काट पुलिस, मोदी सरकार की पुलिस मदद कर रही है बृजभूषण शरण सिंह को बचाने के लिए। उसके तय का कारण भी है। इसका बड़ा कारण क्या है, क्योंकि बृजभूषण शरण सिंह इनके हर एक राज को जानता है। ये भी जानता है कि गोधरा में जिसमें कार सेवक बैठे थे, उसको आग लगाने में मोदी और अमित शाह के इशारे पर किन किन लोगों की भूमिका थी। और मैं ये नहीं कह रहा हूं, ये बात बृजभूषण शरण सिंह 20 जनवरी को चैलेंज कर चुका है। मैंने मुंह खोला तो सुनामी आ जाएगी। उस सुनामी में कौन बहने वाला है? और जिस दिन मुकदमा दर्ज हुआ,
मतलब सरकार सरकार जो है वो ब्रजभूषण के दबाव में है।
नहीं नहीं मैं कह रहा हूं, और जब मुकदमा दर्ज हुआ उसके बाद चैलेंज किया, मुझे हटाने के लिए कहे अमित शाह, नरेंद्र मोदी, नड्डा, और मैंने कहा था सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई से पहले मैंने दावा किया था, और आपके माध्यम से कहना तो दर्शकों को कहता हूं, हमारे देश में यौन शोषण की शिकायत किसी भी थाने में जाकर लिखित रूप में अगर आपने दी या लिखना नहीं आता आपने बोला, उसको एफआईआर में दर्ज कर तब्दील करना पुलिस का काम है। और जब कनॉट प्लेस की पुलिस ने एफआईआर दर्ज नहीं की, तो अगर मुख्य न्यायाधीश कनॉट प्लेस के ऐसे पुलिसकर्मियों को उठा के जेल में डाल देता, तो मैं दावे के साथ में कहता हूं, एफआईआर दर्ज होने के बाद नरेंद्र मोदी और अमित शाह के बाप की ताकत नहीं थी जो बृजभूषण को बचा पाता। बृजभूषण इस समय जेल में होता, समझ गए। लेकिन हो क्या रहा है अभी, क्या विवेक पर पास्को एक्ट क्या कहता है? पास्को एक्ट यह कहता है कि तत्काल मुकदमा दर्ज होना चाहिए और आरोपी को जेल में डाला जाना चाहिए। यहाँ तो उसको अब देखिए, और मैंने एक और दावा किया था कि कर्नाटक में पोलिंग से पहले बृजभूषण पर हाथ नहीं डालेंगे। 10 तारीख को, 10 मई को पोलिंग थी, 11 मई को बुलाया गया, जैसे दामाद को बुलाते हैं, आजा भैया बयान बयान दे जा चला जा। आप समझ रहे हैं? एक तीन बात, तीन इसके अंधभक्त जैसे भैया हंस रहा है, तीन चार चीजें बताता हूं। एक दावा कर रहा है बृजभूषण शरण सिंह कि पैसा लेकर बैठी हैं, मैंने कहा अपने परिवार की महिला को बिठा, हम झोली भर देंगे तेरे पैसों से, झूठा मुकदमा दर्ज कराने के लिए। दूसरी बात कही कि खेल के नियम बदली होने पर ये बेटियां बैठी हैं, सिद्ध कर ले हम मान जाएंगे। तीसरी बात कही, ये मेरे खिलाफ नहीं मोदी सरकार के खिलाफ बैठे हैं। बिल्कुल मैं कहता हूं भाई, नालायक सरकार अगर बैठी हो, यौन शोषण करने वाले को बचा तो बेटियां क्या करेंगे। और चौथी बात कही है अपने मुंह से क्या कहा कि अगर खाप पंचायत वाले मुझे बुलाए तो मैं उनकी चप्पल खाने के लिए तैयार हूँ। मैं खाप पंचायत के फैसलों के खिलाफ भी बोलता हूँ, लेकिन मैं कभी नहीं कहूँगा मैं चप्पल खाने के लिए तैयार हूँ। अगर फैसला गलत होगा तो मैं गलत को गलत बोलूँगा। हम ये कह रहा, पांचवी बात क्या कह रहा आप? पांचवी बात ऐलान कर दिया, इनके पास ऑडियो नहीं, वीडियो नहीं, फोटोग्राफर नहीं। इसका मतलब है कि पुलिस कर्मियों ने एक एक रत्ती रत्ती भर की जानकारी बृजभूषण शरण सिंह को दे रहे हैं और बृजभूषण शरण सिंह के मुट्ठी में, जिस तरीके से मैंने कहा पेगासस की ताकत है, मुट्ठी में रंगा बिल्ला की और सरकार की और भाजपा की पूरे राज कैद हैं। अगर उसने मुट्ठी खोल दी, और साधारण आदमी नहीं है, वो दाऊद का साथी रहा है, दाऊद का ताकतवर भी है, वो जस्टिस वो जस्टिस लोया नहीं है जिसे आप बर्बाद हो, दाऊद के साथ रहा है। और मैं आपको बताना चाहता हूं आपके माध्यम से, जनवरी में राम मंदिर का घंटा बजाने वाले हैं और राम मंदिर का घंटा बजाने के समय ये कहने वाले हैं, कोई बात नहीं है कि राम मंदिर का चंदा जुटा करके अय्याशी का अड्डा बना चुका चिन्मयानंद संत है, कोई बात नहीं है, आपने नंगी वीडियो फिल्म उसकी देखी है, लेकिन माफ़ कर दीजिए। उसी प्रकार है देश के ओलंपिक पदक विजेता बेटियों का यौन शोषण किया, कोई बात नहीं है, पर राम मंदिर बनाने की भूमिका में ये भी साथ रहा है। पर मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ, मेरे जैसे सामाजिक व्यक्ति के लिए बड़ी चुनौती है, जब ओलंपिक पदक विजेता बेटियों का एफआईआर दर्ज कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट जाना पड़े और एफआईआर दर्ज होने के बाद आरोपी गिरफ्तार न होता हो, तब देश की करोड़ों दलितों की, आदिवासी मछुआरों की, भूमिहीन गरीब और दलित अल्पसंख्यकों की बेटियों का यौन शोषण होगा, तब वो जंतर मंतर पर ऐसे डट पाएंगी, तुम आओगे मदद की नहीं, कपिल सिब्बल जैसा वकील मिलेगा कि नहीं, सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा दर्ज कराने का आदेश होगा कि नहीं, पर गिरफ्तारी नहीं हो सकती है आरएसएस संघ के राज में, मैं दावे के साथ में कह सकता हूं। इसलिए पूरे देश के इस पूरे तबके की जिम्मेदारी बनती है, उठ खड़े हो जाओ, महिला द्रोही ऐसी व्यवस्था को देश से और सत्ता से आपको बेदखल करना होगा।
भूपेंद्र जी, एक लास्ट सवाल है, आपने हालांकि सारी बात बिना सवाल किए जो वो कंप्लीट कर दी ज़्यादातर, लेकिन सवाल फिर भी एक बनता है कि अभी तो आपने देखा होगा परसों हनुमान मंदिर गई, उससे एक दिन पहले कनॉट प्लेस का सर्किल का जो चक्कर लगाया, लोगों से जन समर्थन मांगने की कोशिश की गई, हनुमान जी से भी आशीर्वाद लिया गया, कल गुरुद्वारे में भी जाया गया, आज सुनने में आ रहा है कि गांधी जी की समाधि पर भी जाकर के फूल चढ़ाने, मंदिर मंदिर, मस्जिद मस्जिद, गुरुद्वारे और आम जन लोगों का समर्थन मांगा गया है। कानून पर बिल्कुल भरोसा नहीं रहा है कि भगवान की शरण में इस कदर जा रहे हैं कि मतलब सुप्रीम कोर्ट नहीं सुन रहा है, सरकार नहीं सुन रही है, थाना नहीं सुन रहा है, कचहरी नहीं सुन रही है, पुलिस नहीं सुन रही है, तो भगवान आखिरी रास्ता है क्या?
नहीं, मैं देखिए, मुझे जो लगता है, अगर आपने जो कहा कि ये भगवान के दर पर जाने के बाद हो सकता है कि नरेंद्र मोदी, अमित शाह, नड्डा और बृजभूषण शरण सिंह चौराहा में बैठ के कह सकते हैं कि देखना अगर हमने हमने पाप किया होगा हमारे देह में कीड़े पड़ेंगे। कीड़े पड़ने नहीं है, बहुत धनवान आदमी है, कीड़े तो गरीब गरीब आदमी तो है नहीं।
कुष्ठ रोग होगा वो भी नहीं होगा, क्योंकि वो तो भाई पूरा संपन्न आदमी है। मुझे लगता है कि हमारे देश में बृजभूषण शरण सिंह को न गुरुद्वारे से, न हनुमान मंदिर से, न भगवान खुदा रब गौर सजा नहीं दिलाएँगे, हमारे देश का संविधान सजा दिलाएगा। हाँ, बापू की समाधि पर जा रहे हुए एक अलग मसला है, लेकिन मैं फिर एक बात कहना चाहता हूँ कि आपको एक भी ये बात हमारे देश के इन तमाम पहलवान बेटे उनके समर्थकों को सोचनी और समझनी चाहिए कि हनुमान से और राम से तो पल्ला उन्होंने भी झाड़ दिया जो राम और हनुमान के नाम पर देश की सत्ता के शिखर पर पहुँच गए। उन्होंने भी अब एक जादूगर है धीरेन्द्र, क्या है उसको, धीरेन्द्र शास्त्री, उसकी शरण में चले गए।
धीरेन्द्र शास्त्री।
तो देखिए राम और हनुमान तो उनके उनके भी नहीं हो पा रहे हैं, उनका भला नहीं करा पा रहे हैं, क्योंकि पूरे कर्नाटक के अंदर आपने देखा कितने पुरजोर ढंग से बजरंग बली के नारे लगवाते हुए नरेंद्र मोदी दहाड़ रहे थे, लेकिन जनता ने समझ लिया कि ये बजरंग बली राम और भली अब करेंगे कि नहीं करेंगे, हमारा जो भला होगा वो भलाई के लिए हम आगे करना चाहते हैं। इसलिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं मानता हूँ कि संविधान के मुताबिक होना ठीक है, लेकिन एक ऐसा हो सकता है कि मीडिया इवेंट्स के लिए, हाँ मेरी व्यक्तिगत तौर पर राय है, और मैं आपके सब माध्यम से जैसे इन बेटियों ने कहा कि हम अपना नार्को टेस्ट एक एक शिकायत के लिए कराने के लिए तैयार हैं, एक एक आरोप के लिए, बृजभूषण शरण सिंह ने कहीं दावा नहीं किया कि मैं निर्दोष हूं, उसके लिए नार्को टेस्ट कराने के लिए तैयार हूं। एक अपील मैं जरूर करूंगा कि तमाम पहलवान बेटियों के लिए मैंने इनसे कहा था, तुम शरीर से लड़ाई लड़ सकते हो, संसार के सबसे शातिर गिरोह के खिलाफ लड़ रही हो, संसार का सबसे शातिर और झूठा गिरोह है। कैसा गिरोह है बता दूं, इतना सा बुलबुल होता है, वो कहते हैं उसमें सावरकर भारत भ्रमण करता था। आपको समझना चाहिए, बहुत कहें देश में, आप समझ लीजिएगा। अब बताइए 50 ग्राम के 25 ग्राम के बुलबुल पे जो एक छः फीट का आदमी भारत भ्रमण करा सकते हो, अंदर मूर्ख भक्त, भक्त मान सकते हैं, लेकिन देश के वैज्ञानिक युग में जागरूक लोगों को समझना चाहिए कि बुलबुल की कोई यात्रा नहीं कर सकता है। और वही स्थिति जो ताली और थाली बजा करके देश से कोरोना के वायरस भगाने के लिए बात कर सकता होगा, बुलबुल के ऊपर एक इंसान की यात्रा कराने की बात कर सकता होगा, उन सब लोगों को सोचना और समझना चाहिए। मैं फिर कहना चाहता हूँ, इस बृजभूषण शरण सिंह को कोई भगवान खुदा रब गौर नहीं कराएगा। एक रास्ता बाईपास का होने वाला है और वो बाईपास ये रहेगा, वो भी कह देंगे ठीक है आप गुरुद्वारे गए, हम भी गुरुद्वारे जाते हैं, हनुमान मंदिर जाते हैं, हम भी प्रतिज्ञा करते हैं कि अगर हमारा दोष होगा तो हम पे कुष्ठ रोग हो, कीड़े पड़े, और पता नहीं वो कीड़े पड़ते हैं कि नहीं, कुष्ठ रोग होता है कि नहीं, लेकिन एक बात मैं दावे के साथ में कह सकता हूं, इनको ये काम करना चाहिए, इन्हें एक एफिडेविट बनाना चाहिए विनेश फोगाट को, साक्षी मलिक को, अपने आरोपों को लिए, और मंदिर में जाने की बजाय कूच करना चाहिए प्रधानमंत्री के वहां, तो प्रधानमंत्री के आवास पर, और देना चाहिए कि ये हम एफिडेविट दे रहे हैं मिस्टर मोदी, क्योंकि मोदी ने तो विनेश को अपने परिवार की बेटी बताया, नहीं जाए वहां भीड़ भाई, ये विनेश जाए और कहे मोदी ये पकड़ एफिडेविट और मैं अपना नार्को टेस्ट कराने के तैयार हूँ, तेरे सांसद बृजभूषण शरण सिंह ने बेटियों का यौन शोषण किया है। और यही बात साक्षी मलिक करे और यही बाकी पांच बेटियां करे। एक एक बात तो मैं आपको बताना चाहता हूं, इन नालायकों ने बृजभूषण को न केवल सारी जानकारी दी है, बृजभूषण शरण सिंह का एक वीडियो वायरल हो रहा, वो दावा कर रहा है आरोपियों के आरोप लगाने वाली बेटियों के पास न मेरे खिलाफ वीडियो है, न ऑडियो है, न फोटोग्राफ है। यह जानकारी डीसीपी साहिबा सार्वजनिक करे या फिर अमित शाह जिसकी पुलिस है, जिसके इशारे पर पुलिस काम करती है, उसे सार्वजनिक करना चाहे कि बृजभूषण तक, एक आरोपी तक ये बातें कौन डिलीवर कर रहा है, ये चिंता का विषय। पर आखिरी बात, देश में संविधान के मुताबिक बृजभूषण को सजा हो सकती है, न गुरुद्वारे में सजा मिलेगी और ना आपको बता हनुमान मंदिर में। गुरुद्वारे में हमारे यहाँ पूरे देश भर के जो आंदोलन है, आपको राहुल बताना चाहता हूँ, यहाँ दस दस हज़ार लोग हमारे आए गुरुद्वारे में, बंगला साहिब में जा कर के लंगर छका। हमने वहाँ जाकर जरूर कहा होगा सब हमारे आज दस हज़ार लोग हैं, हमारे भी पाँच सौ लोग आपको हम काम, क्योंकि बाहर हमारे कार्यकर्ताओं को जो ड्यूटी आप लगाओ, आप समझ रहे हैं, गुरुद्वारे में आपको भरपेट लंगर मिल सकता है, सुकून मिल सकता है, सब कुछ मिल सकता है। हनुमान के मंदिर में हो सकता है आपको प्रसाद मिल सकता हो मंगलवार को, लेकिन न्याय तो देश की पहलवान बेटियों को संविधान के मुताबिक मिल पाएगा। धन्यवाद।
तो आप थे भूपेंद्र सिंह रावत, सोशल एक्टिविस्ट हैं, और सवाल वही था कि क्या मंदिर और गुरुद्वारे और गांधी की समाधि, या हो सकता है कल को अंबेडकर की जो छब्बीस अलीपुर या पंद्रह जनपद जो उनसे जुड़ी हुई यादें हैं वहाँ पर ही पहलवान बेटियाँ कूच करें, तो क्या ऐसे घूम करके न्याय मिलेगा या संवैधानिक तरीका ही अपनाया जाएगा? आ, बातें बहुत सारी हैं, भविष्य के गर्भ में हैं, बहुत सारे सवालों के जवाब हैं, लेकिन फिर भी हमारी कोशिश यही है कि यहाँ पर जो घटनाएं घट रही हैं वो आप लोगों तक पहुँचे और आप लोगों को ये मालूम हो सके दूर दराज बैठ करके कि जंतर मंतर पर पहलवान बेटियों के समर्थन में चल क्या रहा है।